शिवरातरी का उपवास कैसे करें? वर्षित शिवरातरी 8 मार्च 2024 को बताई जा रही है परन्तु यदि आपको इस पर उपवास रखना है तो कैसे करें? तो चलिए शुरुआत करते हैं एकादशी से. छे तारीक से एकादशी शुरू है तो छे, साथ, आठ, तीन दिन चावल खाना बिल्कुल मना है यदि आपने सोचा है कि शिवरातरी निर्जल करेंगे तो आप साथ तारीक वाली एकादशी को फल, दूद या उपवास का कुछ ग्रहन कर लीजिएगा क्योंकि आठ तारीक मह उपवास के साथ साथ आपको साधना भी करनी है महाशिवरातरी के दिन उपवास की वराइटी बनाकर मत खाना अच्छे से उपवास रखना गाजर का हलवा, चाय कॉफी, शकर ये सभी खाने से बचना शकर बनाने की प्रक्रिया ही ऐसी है कि उपवास के लायक ही नहीं है य जो लोग शिवरातरी पर निर्जल नहीं हैं, वे लोग गुनगुना पानी पी सकते हैं, फल, दूद या नारियल पानी ले सकते हैं, रेडिमेट जूस, कोल्ड ड्रिंग्स, आइसक्रीम या बाजार के पैकिट के चिप्स, ये उपवास को भंग कर सकते हैं, कोई भी वेराइ एकदम से भोजन करोगे तो शरीर में भारीपन महसूस होगा, जिस से आपकी तबियत भी बिगड़ सकती है,